ये medicine दर्द और सूजन को ठीक करने का काम करता है और जैसे कि सर्जरी के दौरान या फिर ऑपरेशन जब किसी का होता है तो उस समस्या में जो दर्द रहता है, उस दर्द को ठीक करने का काम ये medicine करता है। और यदि किसी को किसी कारण से चोट लग गया है, वहाँ पर सूजन की समस्या हो गया है, दर्द हो रहा हो तो उस दर्द को भी ये ठीक करने का काम करता है। जॉइंट पेन की समस्या में इस medicine का उपयोग किया जाता है। इन्फ्लामेशन की समस्या में इस medicine का उपयोग किया जाता है। रोमोटाइटिक अर्थराइटिस की समस्या में इस medicine का उपयोग किया जाता है। ऑस्टियो अर्थराइटिस की समस्या में इस medicine का उपयोग किया जाता है। कमर के दर्द को ठीक करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। घुटनों में किसी प्रकार का दर्द रहता है तो समस्या को ये ठीक करने का काम करता है। पीठ में किसी प्रकार का दर्द रहता है तो उस दर्द को ये ठीक करने का काम ये medicine करता है। अगर किसी के दांत में बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है तो उस दर्द की समस्या को ये ठीक करने का काम करता है। और इस medicine का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या, मरीज को क्या तकलीफ रहती है, क्या दिक्कत रहता है या किन किन रोगों में इस medicine का उपयोग किया जा सकता है, doctor के द्वारा यह medicine किस प्रकार की दिक्कत, किस प्रकार की समस्या में प्रेस्क्राइब किया जाता है, इस medicine का डोज क्या होता है, इस medicine का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, यह पूरा डिटेल से आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। इस medicine का उपयोग जैसे कि अगर किसी को उसके शरीर में कहीं पर अगर बॉडी में दर्द और सूजन की समस्या रहती है, दर्द और सूजन आपको चोट लग गया है या फिर किसी कारणवश आपके बॉडी में कहीं पर दर्द हो रहा हो या फिर सूजन की समस्या हो तो उस समस्या को ये medicine ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि यदि किसी का सर्जरी हुआ हो तो सर्जरी के दौरान जो दर्द की समस्या रहता है उस दर्द की समस्या को यह medicine ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अब हम आपको बता दें कि अगर किसी के दांत में, जैसे अगर किसी के दांत में दर्द की समस्या रहती है, दांत में झनझनाहट रहता है, दांत में एक तरीके से बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, तो दांत दर्द की समस्या को ये medicine ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि जॉइंट पेन, अगर किसी के घुटनों में किसी भी प्रकार का दर्द हो, लाठी डंडा का चोट हो या फिर गिरे परे का चोट हो या फिर घुटनों में उठने में बैठने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है, घुटनों में लगातार कंटिन्यू दर्द बना रहता है, तो उस दर्द को भी ये medicine ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि जॉइंट पेन या इन्फ्लामेशन आपने देखा होगा, जब किसी को किसी कारण से चोट लग जाता है आपके बॉडी में कहीं पर, तो वहाँ पर सूजन की समस्या हो जाता है, हड्डियों में दर्द होने लगता है, तो उस दर्द की समस्या को भी ये medicine ठीक करने का काम करता है। रूमेटाइटिक आर्थराइटिस की समस्या में ये medicine काफ़ी अच्छा वर्क करता है। और जैसे कि ऑस्टियोआर्थराइटिस एक ऐसी समस्या है जो आपके हड्डियों या घुटनों से रिलेटेड किसी भी प्रकार की अगर कोई समस्या रहता है तो उस समस्या को ये medicine ठीक करने का काम करता है। आपने देखा होगा कि आजकल कमर का दर्द काफ़ी ज़्यादा लोगों में देखा गया है कि जब किसी के कमर में दर्द की समस्या रहती है या फिर कमर का दर्द एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, पाँच महीना लगातार ये कमर का दर्द कंटिन्यू बना रहता है, तो उस दर्द की समस्या को ये medicine ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अगर किसी के पीठ में दर्द रहता है, आपने देखा होगा जब कोई खड़ा होता है या फिर झुक के काम करता है या फिर लेटते टाइम काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहता है या फिर वो चेयर पे बैठा रहता है उसकी वजह से उसके पीठ में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या रहती है, तो उस दर्द की समस्या को ठीक करने का काम ये medicine करता है। और जैसे कि अगर किसी के शरीर में ज्वाइंट ज्वाइंट में दर्द रहता है या फिर हम कह सकते हैं कि अगर आपके ज्वाइंट या पैर के घुटनों में या फिर हम आपके शरीर में कहीं पर अगर ज्वाइंट में किसी भी प्रकार का दर्द रहता है हड्डियों में, तो उस दर्द को ये ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि सबसे ज़्यादा इस medicine का उपयोग ऑस्टियोआर्थराइटिस की समस्या में doctor के द्वारा प्रेस्क्राइब किया जाता है। रूमेटाइटिस आर्थराइटिस की समस्या में इस medicine का काफ़ी ज़्यादा प्रेस्क्राइब किया जाता है doctor के द्वारा। यानी हड्डियों से संबंधित अगर किसी भी प्रकार का दर्द रहता है तो उस दर्द की समस्या को ये ठीक करने का काम करता है। और जैसे कि अगर आपके शरीर में किसी भी कारण से चोट लग गया है, सूजन की समस्या हो गया है, इन्फ्लामेशन हो गया है, वहाँ पर दर्द की समस्या रहता है, या फिर आपके त्वचा पर या फिर हड्डियों में चोट लगने के कारण वहाँ पर काला काला सा पड़ जाता है, ब्लड का थक्का है वो जम जाता है, तो उस समस्या को ये medicine ठीक करने का काम करता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस medicine का डोज क्या होता है। doctor के द्वारा ये medicine किस प्रकार से डोज कैलकुलेट करके लेने के लिए मरीज़ को बताया जाता है। जैसे कि जो दवा का डोज होता है ये doctor के द्वारा मरीज़ की स्थिति, उसकी दिक्कत, उसकी एज, उसकी बॉडी वेट को देखते हुए और अपने एक्सपीरियंस के अनुसार इस दवा का डोज doctor के द्वारा निर्धारित करके लेने के लिए बताया जाता है। लेकिन जो एडल्ट में इस दवा का डोज होता है doctor के द्वारा एक गोली सुबह एक गोली शाम को लेने के लिए बताया जाता है, यानी दिन में दो बार ये medicine लेने के लिए बताया जाता है।
चलिए अब हम आपको बताते हैं इस medicine का क्या क्या साइड इफेक्ट होता है। जैसे कि अगर आप ये दवा ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपके सिर में दर्द हो सकता है, आपके पेट में दर्द हो सकता है, या फिर इस दवा का जो साइड इफ़ेक्ट देखा गया है आपको नोजिया की समस्या हो सकती है, वोमिटिंग की समस्या हो सकती है, आपके स्किन पर ईचिंग की समस्या हो सकती है, आपके पेट में दर्द की समस्या हो सकती है, आपके सिर में दर्द की समस्या हो सकती है। इसके सिवा आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या हो तो तुरंत अपने doctor या pharmacist के पास आप जाएं और ये medicine तुरंत बंद कर दें।
यदि आप।
इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने doctor या pharmacist के पास आप जाएँ, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई दवा कोई medicine Use करें। कभी भी आप कोई भी दवा कोई भी medicine खुद से उपयोग ना करें।